सवाल नमबर पुरानी कपज Cordy kulli को ख़तम कैसे कर सकता है वाल नमबर कभज को जड़ से खतम करने के लिए क्या खताइए सवाल लंबज है कबज होने से शरीर में कुन सी पांच परेशानिया होती है सवाल लंबज साथ कबज होने पर कैसे फलो का सेवन करना चाहिए सवाल लंबज होने पर कैसे भोजन करना सही रहता है तरसल अगर आप कब्ज से परेशान है तो अपने भोजन में फलो और सब्जों को शामिल करें इनमें बहुत जादा मातरम में फाइवर पाया जाता है जो हमारे पाचेतंद को सही रखता है अक्सर यह देखा जाता है कि लोगों कापेड सही नहीं रहता है फिर भी अपने खाने पीने की सामगरी पर ध्यान नहीं देते हैं जब तक आपका पेड सही नहीं रहेगा तब तक आप अपना काम भी ठीक से नहीं कर पाएंगे और दिन भर ऐसा हैज महसूस करेंगे इसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने भोजन में बीन्स, कदू, आलू, चावल और फलो को शामिल करें अब जो भोजन करते हैं उसके अलावा मौसमी फल जैसे संत्रा, मौसमी गाजर, केला, सेव, नासबाती, अंगूर, तरबूज, चैरी, पपीता, आमला, आदी भी खाए इन फलो में फाइबर भरपूर मातरा में होता है, जो हमारे पेट की अच्छी तरह से सफाई भी करता है सवाल नंबर दू कब्ज होने पर क्या खाना खतरनाख हो सकता है दरसल कब्ज से परेशान लोगों को प्रोसेश फूट से बचना चाहिए इन में चीनी और सोडियम अधी मातरा में होता है इसलिए प्रोसेश और जंग फूट से दूरी बना ले इससे कब्ज की समस्या बढ़ सकती है इसके साथ ही साफ पेट अगर नहीं होता है तो आपको दूर से बने परदात का सेवन नहीं करना चाहिए दूर से बने किसी भी उत्पाद को बचाने में पेट को काफी महत करनी पड़ती है वो जादा समय भी लगता है पेट साफ नहीं होता है तो कब्ज की समस्या होती है और दूर के उत्पाद कब्ज की समस्या को भी बढ़ा देते है इसके अलावा आपके रोजानत दद होने वाली दमाओं सहीत कई दमाओं भी आपकी परेशानी में योगदान कर सकती है जिससे मुवमेंट में दिक्कत आ जाती है यदि आप कोई दवा ले रहे हैं और अक्सर कब्ज महसूस करता है तो आपको डॉक्टर के पाथ जाना चाहिए इसके साथी डिहाइडेशन कब्ज के परमो कारणों में से एक है वो शराब पीने से आपकी स्तिती बत्तर हो सकती है शराब एक मूत वर्दक है इसका मतलब यह है कि यह आपके शरी में फ्रूट की मातरा कम कर देता है सवाल लंबर तीन क्या कब्ज होने पर दूद का सेवन करना सही रहता है दसल अगर आपको कब्ज रहता है और पेट साफ नहीं होता है तो सीधे थोड़ पर दूद के सेवन से बचे क्योंकि दूद से बनी चीज़े या डेरी परड़क को पचाने में पेट को काफी महत करनी पड़ती है पेट को डेरी परड़क पचाने में लंबा समय लग जाता है ऐसे में अगर आपको कब्ज अकसर ही बना रहता है तो दूद और डेरी पॉर्डर का सेवन ने करें दही चाज कपज की समस्या में फायदेबन हो सकते है इसके अलावा हम आपको बता दे कि कपज होने पर दूद को साधान तोर पर नहीं पीना चाहिए लेकिन कुछ ऐसी चीजा है जिसके साथ कपज में दूद का सेवन फायदेबन साबित हो सकता है जैसे कि एक गिलाज गरम दूद में दो चम्मज गुर मिलाकर खाने से कपज की समस्या दूर होती है इसके अलावा आप एक गिलाज दूद में दो सूखे अंजीर उबाल कर खाये इससे कपज में अराम मिलेगा महीं रात को सोते वक्त एक गिलाज गरम दूद में दो चम्मज देज़िगी डाल कर पीए इससे सुबा पेट असानी से साफ हो जाएगा पुरानी से पुरानी कपज को खतम कैसे कर सकते है दरसक खराब जीवन सैली और काम के बढ़ते बोच की वज़ा से आजकल लोगों को कपज के समस्या होना आम बात है कपज आज बेहत आम समस्या बन गई है लेकिन क्या आप जानता है कि कब्ज को दूर करने के उपाय आपकी अपनी रसोई में ही मुझूद है जैसे नीमू का रस पाचे तर्द को ठीक करता है इससे शरीम में मुझूद विशासकर्म निकल जाता है ताज़ा नीमू पानी सुभा पीने से कब्ज नहीं होती है चाहे तो लेवन टी भी पी सकते है पूदीना और अद्रक दोनों ही चाहे बनाकर पीने से कब्ज की समस्या नहीं रहती है अद्रक की चाहे कब्ज से छुटकारा पाने के लिए बहतरी घरेलो नुकसा है रात को सोने से पहले गुड़ खाने से सुभा के समय कब्ज की समस्या नहीं रहती है विटामिस और मिनल से भरुपूर गुड़ को गरम करके खाने से कब्ज में बहुत अराम मिलता है कौफी पीने से आप बिना तेर कि ये बातरूम तक पहुँच जाएंगे कोफी से प्रेसर जल्दी बनता है रोजाना पंदा में टहलने से भी आप असानी से कई समस्या को दूर कर सकते है जादा खाने के बाद यदि आपको नीद आने लगे तो आपको थोड़ा टहलना चाहिए सवाल नमBER पाच कबज होने से शरी में कौन सी पाँच प्रेशानिया होती है नमबर इस कबज के गारन ठकान होती है जिन लूब को कबज की समस्या होती है वे अक्सर ठके ठके नज़र आता है पेड साफ ना होने के कारण शरी के अंदर कार्वाहिडर्स का इस्तर बढ़ता है साथ में शरी के अंदर कई गैसे बनना सुरू हो जाती है जिसकी वज़ा से उर्जा पदान करने वाले सैल्स पर परवाब पड़ता है डिटॉक्सिफाइड ना होने के कारण शेरी में बढ़ने वाले टॉक्सिन परदात खून के परभाव में शामिल हो जाते है जिसकी वज़ा से उज़ा का इस्तर गटने लगता है और इंसान जल्दी ठकावन महसूस करने लगता है नमबर दो वज़न बढ़ने लगता है कप्च की समस्या की वज़ा से वज़न बढ़ने लगता है मल त्यार करते समय एस्टोजन नाम के हार्मोन शरी से बाहर निकल जाते हैं जो मटापे का कारण होता है अगर लंबे समय से कप्च की समस्या रहती है तो ठीच से पेट साफ नय होने की वज़ा से ये हार्मोन पाचे तक में बार बार सम्मलित होने लगता है जिसकी वज़ा से बजन बढ़ने लगता है नंबर तीन तचा पर बुरा परभा पढ़ता है सम्मे सम्मे पर मन त्यान नहीं होता है तो शेरी में टॉक्सिन बनने लगते है जो हमारे खून में जाकर मिल जाते है और खून को दूसीद करते है जिसका असर हमारी तुचा पर बढ़ता है इस वज़ा से हमारी तुचा बेजान होने लगती है साथ में कील महासों की समस्या भी बढ़ जाती है नमबर चार कमजोर नाखून और बालों का जढ़ना टॉक्सिन की वज़ा से दूसित खून नाही सिर्फ तचा को नुक्सान पोचाता है बलकि इसका असर हमारे नाखून और बाल पर भी दिखने को मिलता है कमज की वज़ा से हमारे नाखून कमजोर होने लगते है साथ में हमारे बाल भी पतले हो जाते है नमबर पार रोग पतिरोद शम्ता कमजोर होने लगती है कमज की वज़ाशे शरी के अंदर वाइरस, वैक्तिरिया और कैंसर वाले सैस बढ़ने लगते है ये हमारी रोग प्रतिरोज शम्ता पर असर डालते हैं और उसे कमजोर बनाते हैं लंबे समय से कपच की समस्य की बज़ा से हमारे इनले टेर्ट में इन्फेक्शन भी हो सकता है सवाल लंबच है कपच को जरसे खतम करने के लिए क्या करना चाहिए दसल कपच को जरसे खतम करने के लिए आप कई तरह के उपाय कर सकता है जैसे की नमबर एक परतिती सुबा काला नमक को नीमू करस मिलाकर खाने से कपच की समस्य नहीं होती है नमबर दो शहर्ट कपच के लिए सबसे बहतर हो सदी है रात में सोने से पहले एक ग्लाज गुंगुने पानी के साथ एक चम्मच शहर्ट मिलाकर रोज सेवन करने से कपच में फायदा होता है नमबर तीन रात में 6-7 मुनक का बिगोकर रोज सुबा खाली पेट खाने से भी कपच की समस्य ठीक हो जाती है No.40 में सुने से पहले एक चमच, तिर्फलाच चुरन को गुम्वने पानी के सब पीने से सुपा पेड साफ हो जाता है No.5 कबच दूर करने का सबसे बढ़िया इलाच ओसप गोल होता है सोने से पहले दो चमच इसे घोल तूद या पानी में लेने से कपच की समस्या दूर होती है इसके अलावत चियाशीट को भी लाप में भीगो कर सेवन किया जा सकता है नमब च्छे कपच के रोग्यों को अधिक मात्रा में पपीते का सेवन करना चाहिए इससे पेट जल्दी साह होता है पपीत गरब तासीर का होता है जो असानी से पचे जाता है और आतों में मलकों कठोर नहीं होने देता है नमब साथ कपच रोग्यों को सबसे पहले जादा वशायूकत भोजन जैसे तेल में तली हुई खाते सामगई मसालेदा सबजिया नैदा बिस्कीट आदी खाने से बचने चाहिए इसके अलावन नियमी तोर पर पेड़ से संबंदी व्याम्यों करने से भी कपच की समस्या नहीं होती है